Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. तो आज का वीडियो इस टॉपिक पर मैं बना रही हूँ और आप लोगों को इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का आप अगर गूगल में सर्च करते हो तो आप लोगों को ऐसा एक पेज दिखेगा जहाँ पे नोटिस बोर्ड है। यहाँ पे कुछ भी नोटिफिकेशन आप लोग चेक कर सकते हो। तो आज हम देखेंगे examination calendar for academic year 2024-25 session के लिए जो भी एग्जामिनेशन देने वाले हो आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे देखना है कब आप लोगों का एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा। तो पहले आप लोगों को जाकर एग्जामिनेशन कैलेंडर जहाँ पे हाईलाइटिंग न्यू वर्ड दिख रहे हो वहाँ पे क्लिक करना है। तो आप लोगों को ऐसा एक nta के तरफ से एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो देखने को मिलेगा डेट्स वगैरह सारा कुछ, ठीक है। तो पहले देखते हैं nta क्या है। तो nta का मतलब है कोई भी जो नेशनल लेवल पे आप लोग एग्जामिनेशन देते हो, CUET UG PG जो JEE NEET वगैरह देते हो, नेट एग्जामिनेशन देते हो, सारा कुछ नेशनल लेवल का एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है nta के तरफ से। तो हम लोग एक बार देख लेते हैं JEE मतलब जॉइंट entrance एग्जामिनेशन 2024 में दो सेशन में होगा। तो फर्स्ट सेशन होगा 24 जनवरी से 1 फरवरी तक। तो इसके लिए कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन किया जाएगा। तो Mode दिया गया है, देखो कहीं कहीं पे पेन पेपर का दिया है, कहीं पे सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होएगा, ठीक है। तो जॉइंट entrance एग्जामिनेशन जो इंजीनियरिंग भी बोलते हो आप लोग, इंजीनियरिंग के लिए जो टेस्ट देना होता है JEE, तो मेंस का सेकेंड सेशन होगा फर्स्ट अप्रैल 2024 से फिफ्टीन अप्रैल 2024। तो इस बार आप लोग जो भी प्रिपरेशन कर रहे हो नेक्स्ट ईयर आप लोगों का ये सारा कुछ डेट पहले से दे दिया गया है ताकि आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर सको, अपना टारगेट फुलफिल कर सको। तो national eligibility cum entrance test NEET UG जो आप लोग मेडिकल के लिए देते हो, तो पेन पेपर आप लोगों का ओएमआर शीट में होगा, ठीक है। पेन पेपर या फिर ओएमआर शीट में आप लोगों का एग्जामिनेशन होगा 5 मई 2024 को। उसके बाद CUET UG, उसके बाद PG होगा। तो पहले हम देखते हैं UG का डेट कब दिया गया है और PG का। तो UG मतलब common university entrance test under graduate programme के लिए होएगा बिटवीन फिफ्टींथ मई 2024 से थर्टी फर्स्ट मई 2024 तक। पर यहाँ पे देखो PG का जो है ना पहले कर दिया गया है, जनवरी फरवरी में तो हो जाएगा आपका JEE, उसके बाद होगा आपका मार्च महीने को CUET PG होगा, ठीक है, इलेवेंथ मार्च से ट्वेंटी एट्थ मार्च तक। तो इस बार UG के बाद PG नहीं होगा, आपको डायरेक्ट PG पहले होगा, उसके बाद UG का आएगा। तो उसके बाद आएगा UGC NET session 1।
तो सेशन दो रहते हैं, पर इसमें सेशन वन का दिया गया है टेंथ जून से ट्वेंटी फर्स्ट जून तक। तो इलेवन डेज तक ये नेट एग्ज़ाम का आप लोगों का डेट अलग अलग से आएगा। वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है ना, तो आप लोगों को एडमिट में डेट वगैरह आएंगे जब आप अप्लाई करोगे। और बाकी जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगा आप इनके वेबसाइट में जाकर स्क्रॉल करोगे, जो रिलेटिव आपके लिए रिलेटेड है वो सारा डॉक्यूमेंट्स आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, मतलब पीडीएफ फॉर्म में नोटिफिकेशन डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। I hope आप सभी को अच्छा लगा होगा।
और अगर आज का वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe करना मत भूलना और मेरे चैनल को ग्रो होने के लिए मदद करो। और आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned for next video. Bye bye.